हेलो दोस्तों, नमस्कार। एजुकेशन is life के एक और नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग पंडित सुंदरलाल शर्मा के एनरोलमेंट आईडी फाइंड करना जानेंगे। मतलब कि यदि आपने पंडित सुंदरलाल शर्मा में एडमिशन लिए रखा है तो आप अपना एनरोलमेंट आईडी ऑनलाइन कैसे पता कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले पंडित सुंदरलाल शर्मा का ऑफिशियल Website आपको ओपन कर लेना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा हूं या फिर आप गूगल में भी सर्च करोगे तो वहां पे भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप ओपन कर देना, then आपको स्टूडेंट कॉर्नर में आपको यहाँ पे जाना है, स्टूडेंट लॉगिन में आपको चले जाना है। सबसे ऊपर में आप यहाँ पे लोगों के ऊपर में आप देख सकते हो, यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप यहाँ पे पंडित सुंदरलाल शर्मा के Portal पे यहाँ पे आ जाओगे। इसका भी डायरेक्ट लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप डायरेक्ट यहाँ पे लैंड कर सकते हो। तो इसके बाद में आप नीचे स्क्रॉल करोगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद में आपको यहाँ पे जाना है चेक your application, इस पे जाना है, मतलब अपने आवेदन की स्थिति यहाँ पे जांचे वाले सेक्शन में जाना है। इसके इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। आप मोबाइल से भी ओपन कर सकते हो या फिर कंप्यूटर से भी ओपन कर सकते हो। तो इस तरीके का आपके सामने पेज ओपन होके आएगा। यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन आईडी डालना है और अपने नाम का तीन अक्षर डालना है। इसके बाद में आपको लॉगिन कर लेना है। और यदि आपको अपना एप्लीकेशन आईडी नहीं पता है तो आप यहाँ पे फॉरगेट एप्लीकेशन आईडी पे क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ता है। तो देखो आपके सामने इस तरीके का पेज यहाँ पे ओपन हो गया। यहाँ पे आप मोबाइल नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ डालोगे तो आपको एप्लीकेशन आईडी मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के यहाँ पे सर्च करता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा एप्लीकेशन आईडी फाइंड हो चुका है। तो मैं मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी को हाइड कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हो ऐप आईडी लिखा हुआ है, तो नीचे में मैंने हाइड कर दिया है क्योंकि किसी अदर स्टूडेंट का है तो मैंने यहाँ पे हाइड करके रखा है। और इसी पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको जो दिख रहा होगा आपको एप्लीकेशन आईडी यहाँ पे शो हो रहा होगा, उसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो आप नए पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे और यहाँ पे आपको पूरा आपका एप्लीकेशन का स्टेटस आपको मिल जाएगा। मतलब जो भी आपने फॉर्म भरा होगा तो उस तरीके का आपको यहाँ पे रिसिप्ट आपको मिल जाएगा। और जब आप देखोगे, पहले आपने जो प्रिंट वगैरह निकाला होगा तो यहाँ पे आपको केवल देखने को मिल रहा होगा बेसिक इंफॉर्मेशन स्टूडेंट आईडी। इसके बगल में आप देखोगे यहाँ पे आपको एनरोलमेंट नंबर का यहाँ पे आपको सेक्शन मिल जाएगा। तो यही है आपका एनरोलमेंट नंबर। और यदि आपको रोल नंबर फाइंड करना है तो रोल नंबर आपको अभी नहीं मिलेगा, जब आपका एग्जाम होने वाला रहेगा तब आपको मिलेगा। और ये जो एनरोलमेंट नंबर है ये पंडित सुंदरलाल शर्मा कब इश्यू करता है, तो देखो ये वाला जो एनरोलमेंट नंबर है, जैसे कोई फॉर्म अभी फिलअप हो रहा है, जैसे अभी जो दो हज़ार इक्कीस सॉरी दो हज़ार बीस इक्कीस का जो अभी जो एडमिशन चल रहा था, ये इनका दिसंबर तक चला है। दिसंबर तक इन्होंने एडमिशन लिया है। तो जब इनका लास्ट डेट जब समाप्त हुआ, then इसके पंद्रह दिन के अंदर में इन्होंने सारे स्टूडेंट का एनरोलमेंट आईडी यहाँ पे इशू किया, मतलब एनरोलमेंट नंबर यहाँ पे इशू किया। तो लगभग जो लास्ट डेट होता है उसके 15 दिन के अंदर में आपका यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर जनरेट होता है। उससे पहले आपको केवल बेसिक इन्फॉर्मेशन, मतलब बेसिक इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट आईडी आपको बस मिलेगा और आपको एप्लीकेशन आईडी मिलेगा। तो आप अपने एप्लीकेशन आईडी की मदद से यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर फाइंड कर सकते हो। और यदि आपको फाइंड करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप अपने सेंटर में भी जाके अपना एनरोलमेंट नंबर पता कर सकते हो। जैसे आपको अपना असाइनमेंट वगैरह सबमिट करना है तो उसी टाइम में आपको आपका एनरोलमेंट नंबर मिल जाएगा। और रोल नंबर आपको नहीं मिलता है अभी, जब आपका एग्जाम होने वाला रहता है तब आपको मिलता है। और रोल नंबर आपको आ, आप, आप जब प्रवेश पत्र निकालोगे उस टाइम आपको मिलता है। प्रवेश पत्र निकालते टाइम आपको अपना एनरोलमेंट आईडी वहां पे डालना पड़ता है, then आप अपना रोल नंबर वहां से फाइंड कर सकते हो। और यदि आप चाहो तो अपना रोल नंबर सेंटर से भी पता कर सकते हो। तो यहाँ पे जो स्टूडेंट हैं उनका मैंने सारा कुछ हाइड करके रखा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो एनरोलमेंट नंबर लिखा हुआ है, तो यही आपका जो है एनरोलमेंट नंबर है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आप इस तरीके के और अधिक वीडियो देखना चाहते हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को भी दबा सकते हो ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल पाए।